दोस्तों, कितना एम्बिशियस होगा वो प्रोजेक्ट जिसकी प्लानिंग और एग्जीक्यूशन ने 20 साल ले ली हो। प्लानिंग चालू हुई हो कभी 2002-2003 में और उसी वक्त काम भी चालू हो गया हो, और फिर उसके जो छोटे-छोटे पार्ट्स हैं उस प्रोजेक्ट के, उन पार्ट्स को बनाने के लिए अमेरिका के 6 या 7 अलग-अलग स्टेट्स में, अलग-अलग फैक्ट्रीज में, अलग-अलग लेबोरेटरीज में, अलग-अलग सेटअप्स में काम किया गया और वो छोटे-छोटे पार्ट्स इधर-उधर इधर-उधर घूमते हैं। चालू होती है उनकी जर्नी उता के एक माइन से, जहां से कि उस पर्टिकुलर मेटल मिनरल को निकाला जाता है, उसकी प्रोसेसिंग होती है, प्रोसेसिंग होके उसको एक पर्टिकुलर शेप दी जाती है और फाइनली वो एक शेप ऐसी लेता है और वो बन जाता है James Webb Space Telescope. दोस्तों, मैं हूं तुम्हारा मेंटर फ्रेंड ManishPurohit और आज मैं बात करने वाला हूं James Webb Space Telescope की। कुछ अमेजिंग फैक्ट्स मैं उसके बारे में तुमको बताने वाला हूं, कुछ अमेजिंग साइंस के बड़े अचीवमेंट्स के बारे में बात करने वाला हूं। दोस्तों, होता क्या है कि जब भी हम डीप स्पेस की साइड देखते हैं तो हमको जो चीज देखनी है, हमें जो चीज ऑब्जर्व करनी है, उस पे सबसे बड़ी लिमिटेशन ये है कि आप जो इंस्ट्रूमेंट यूज कर रहे हो उसका टेम्परेचर कितना है। बड़ी फैसिनेटिंग सी बात है ना। अब देखो होता क्या है, मान लो कि आप सबसे ऊंची पीक पे खड़े हो धरती के ऊपर, सबसे ऊंची पीक पे, बादल बादल सब नीचे रह गए, और फिर आप वहां पे एक सुपर पावरफुल टेलीस्कोप लगाते हो और डीप स्पेस में देखने की कोशिश करते हो। Do you know बच्चों, स्टिल ये ऐसा है जैसे कि आप स्विमिंग पूल के बेस पे लेट जाओ और दूरबीन लगा के ऊपर देखने की कोशिश करो कि अच्छा बताओ भाई कितने पक्षी उड़ रहे हैं। लिटरली यही सिचुएशन है जब मैं धरती के ऊपर खड़ा होके डीप स्पेस में ये देखना चाहूं कि स्टार्स कैसे बने, galaxies कैसे बनी, उनके अंदर क्या है, जो गैस क्लाउड है उसके पीछे क्या हो रहा है, जो सबसे ब्राइटेस्ट ऑफ स्टार है उसके अंदर क्या कुछ ऐसे फिनोमेना हो रहे हैं जो मुझे कुछ बता सकें कि प्लेनेट कैसे बने, जो स्टार्स हैं क्या उनके चारों तरफ भी, जैसे सन के चारों तरफ अर्थ, मरकरी, वीनस है, वैसे प्लैनेट्स घूम रहे हैं। ये सारी चीजें जब मैं देखना चाहता हूं दोस्तों, तो कहीं ना कहीं अर्थ का एटमॉस्फेयर उन ऑब्जर्वेशंस को बहुत बुरे तरीके से डिस्टॉर्ट कर देता है। मुझे मिलती है इंफॉर्मेशन लेकिन उतनी परफेक्ट नहीं जितनी चाहिए। तो क्या किया जाए? हुआ ये, प्लान किया गया कि क्यों ना भाई ऑर्बिट में, अर्थ की ऑर्बिट में ही टेलीस्कोप्स और ऑब्जर्वेटरीज लगा दी जाए।
बिल्कुल लगा दी जाए। हबल स्पेस टेलीस्कोप या चंद्रा ऑब्जर्वेटरी कुछ ऐसे ही तो बड़े-बड़े प्रोजेक्ट्स हैं, और फिर उनसे जो ऑब्जर्वेशन मिली वो बहुत ही अमेजिंग थी। लेकिन प्रॉब्लम यह है कि universe एक एक्सपेंडिंग universe है, और एक्सपेंडिंग universe की प्रॉब्लम यह है कि रिलेटिविटी की बात उसको माननी पड़ेगी। और अगर मैं रिलेटिविटी की बात मानूंगा, क्योंकि अल्बर्ट आइंस्टाइन साहब को आप इग्नोर नहीं कर सकते हैं, तो जब मैं रिलेटिविटी की बात मानूंगा और universe को एक्सपेंड होना ही पड़ेगा, तो एक्सपेंडिंग universe में अगर स्पेस टाइम का स्पेस एक्सपेंड हो रहा है तो उसके साथ उसके ऊपर जो वेवलेंथ हैं वो भी एक्सपेंड होंगी, वो भी बढ़ जाएंगी। अब यहां पे ये चीज समझनी बहुत जरूरी है दोस्तों कि वेवलेंथ के बढ़ने का क्या मतलब है। वेवलेंथ के बढ़ने का ये मतलब है कि मुझे जो नीला रंग मिल रहा है वो लाल हो जाएगा, लाल जो मिल रहा है वो इंफ्रारेड में चला जाएगा और वो कहीं ना कहीं नीचे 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 चला जाएगा, यानी उसकी एनर्जी कम होती चली जाएगी। अब बात ये आई कि ये जो सारी चीजें हैं ये मैं क्यों कर रहा हूं जब मैं एक स्पेस टेलीस्कोप की बात कर रहा हूं, क्योंकि दोस्तों जैसे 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 मैं और पीछे समय में देखने की इच्छा रखता हूं और मैं जानना चाहता हूं कि शुरुआती जो galaxies बनी थी वो कैसे बनी थी, जो सबसे पहले स्टार्स बने थे, जो बेबी स्टार्स थे वो कैसे बने थे, तो मुझे समय में पीछे देखना पड़ेगा। समय में पीछे देखने का मतलब यह है कि मुझे 13 बिलियन लाइट ईयर्स का एक डिस्टेंस देखना पड़ेगा। 13 बिलियन लाइट ईयर्स का डिस्टेंस यानी वो डिस्टेंस जिसको ट्रेवल करने में लाइट को 13 बिलियन ईयर्स लगे। ये जो सारी चीजें हैं दोस्तों, इसमें सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये है कि 13 बिलियन ईयर्स पहले अगर कोई रोशनी चली थी तो उसके साथ बहुत ही ज्यादती भी हुई थी। क्यों? क्योंकि वो जो रोशनी निकली होगी उसमें से काफी हद तक विजिबल रेंज की जो रोशनी है या तो उसको उस वक्त का जो मैटर था उसने एब्जॉर्ब कर लिया होगा, और अगर कोई वहां से निकल भी पाई होगी रोशनी या फिर कोई हाई एनर्जी रेडिएशन निकला होगा तो वो इतना लंबा डिस्टेंस ट्रेवल करते हुए साथ में एक्सपेंडिंग universe की प्रॉब्लम को भी झेलते हुए अपनी वेवलेंथ को इतनी बड़ी कर चुका होगा कि अब वो किसी इंफ्रारेड रीजन में होगा। यानी मेरा जो कैमरा है, जैसे ये जो कैमरा है ये विजिबल रेंज में काम कर रहा है तो आपको मैं दिख रहा हूं और ये सारे रंग दिख रहे हैं। अगर ये इंफ्रारेड में काम कर रहा होता तो शायद टेम्परेचर सिग्नेचर दिख रहे होते। अब यहां पे एक बहुत ही मस्त बात बताता हूं कि अपने को जब बनाया गया, ये जो अपना जो शरीर बना, इवोल्यूशन हुआ, इसमें बाकी सब तो अपनी आंखों के साथ बहुत बढ़िया हुआ, बस एक गड़बड़ ये हुई कि इंफ्रारेड का डिटेक्शन के सेंसर्स जो हैं वो आंखों की जगह अपनी स्किन पे आ गए। तभी जब मुझे किसी चीज को गर्म या ठंडा चेक करना है तो मैं उसको आंखों से देखकर नहीं कर पाता, रेदर मैं जब भगोनी होती है, जो यूटेंसिल्स होते हैं, उनको टच करके बोलता हूं गर्म है, ये तो ठंडा है। क्यों? क्योंकि मेरे हाथों में सेंसर है उस चीज के, यानी मैं इंफ्रारेड रेडिएशन को नहीं देख पा रहा। ये चीज मैं क्यों बातें कर रहा हूं? क्योंकि जितने भी अपनी ऑब्जर्वेटरीज हैं जो भी स्पेस में घूम रही हैं, उन पे यही एक लिमिटेशन है। लिमिटेशन ये है कि अगर जो एक सेटअप है, जो एक इंस्ट्रूमेंट है, जो डीप स्पेस में देखने की इच्छा रखता है, जो कि उस रेडिएशन को देखना चाहता है जो इंफ्रारेड रीजन में है, उसके लिए जो इंस्ट्रूमेंट खुद है उसका टेम्परेचर कम होना चाहिए। यानी अगर आप खुद सुपर कूल हैं तो फिर आपके सामने बर्फ भी फीकी है। ऐसी बात है दोस्तों। तो सीधी बात यह है कि अगर मुझे खुद को अगर मुझे खुद को गर्मी लग रही है तो मैं किसी गर्म चीज को पकड़ूंगा जो मुझसे ज्यादा गर्म नहीं है, जिसका टेम्परेचर मुझसे ज्यादा नहीं है, तो मुझे कोई सेंस नहीं आएगा। रेदर मैं मेरी हीट उसको दे दूंगा। यानी जो सिग्नल मेरे को पढ़ के बताना था कि उसका टेम्परेचर कितना है, मैं अपनी हीट उसको ट्रांसफर कर रहा हूं। जैसे कि अभी इस कमरे में इस कमरे में एसी ने सब ठंडा करा हुआ है, तो अगर मैं इस बॉल को पकड़ता हूं, इस बॉल का टेम्परेचर मेरे हाथ से कम है। यानी जब मैं इस बॉल को पकड़ रहा हूं तो बॉल को मैं टेम्परेचर दे रहा हूं, हीट दे रहा हूं। Instead of reading the temperature of the ball, I am transferring heat to it. अगर इसी चीज को देखें तो सूरज एक साइड है और ऑब्जर्वेटरीज हैं, उन ऑब्जर्वेटरीज का जो टेम्परेचर है वो उस इंफ्रारेड का जो सिग्नल आ रहा है डीप स्पेस से उससे ज्यादा है। तो होता यह है कि खुद जो ऑप्टिक्स है उसका टेम्परेचर अगर उस इंफ्रारेड रीजन से ज्यादा है, उस वेवलेंथ से ज्यादा है, तो कहीं ना कहीं वो जो नॉइज आ रही है वहां पे खुद के टेम्परेचर के कारण उसके अंदर वो सारी इंफॉर्मेशन डिस्टॉर्ट हो जाती है। तो करा क्या जाए? करा यह जाए कि भाई सूरज से दूर निकल जाओ। ठीक है भाई, सूरज से दूर निकल जाते हैं, जाएंगे कहां? तो एक ऐसा पॉइंट है दोस्तों जो सूरज धरती के भी परे है, यानी धरती से भी कुछ दस एक लाख किलोमीटर आगे निकल जाएं अगर अपन, तो एक पॉइंट आता है जिसको कहते हैं लेग्रांजे पॉइंट एल टू। ये प्लान किया गया कि हम एक टेलीस्कोप बनाएंगे, सुपर पावरफुल टेलीस्कोप होगा, इंफ्रारेड रीजन में जो अपनी आंखें लगाए रखेगा और तकरीबन 13 billion years back in time देखेगा, हमें बताएगा कैसे स्टार्स एंड galaxies बने थे, यानी जब बिग बैंग हुआ उसके कुछ मिलियन साल बाद क्या सिचुएशन थी universe की, उसके बारे में इंफॉर्मेशन देगा। और ये जो सारी चीज करने के लिए जो वो James Webb Telescope बनाया गया उसको रखा जा रहा है एक पॉइंट पे जिसको कहते हैं एल टू लेग्रांजे पॉइंट। किसी और वीडियो में लेग्रांजे पॉइंट के बारे में डिस्कस करूंगा दोस्तों, क्योंकि आज अपन James Webb Telescope की बात कर रहे हैं। ये जो टेलीस्कोप है दोस्तों, इसके जो मिरर हैं, अगर मैं इसको कंपेयर करूं विद हबल, तो हबल के जो मिरर थे उनसे इसके मिरर जो है काफी बड़े हैं। रेदर इसके अंदर 18 सेगमेंट हैं और जो पूरा सेगमेंट बनता है वो हबल से माना जाए तो तकरीबन तकरीबन 6.25 यानी मान लो सवा छह गुना बड़ा है।
लेकिन अगर बात करी जाए वजन की, तो वजन में हबल से कम है। कम इन द सेंस ऐसे है कि हबल के जो मिरर हैं उनका जो डायमीटर था तकरीबन दो या ढाई मीटर डायमीटर के जो वो मिरर थे वो तकरीबन तकरीबन बने थे 800 किलो के। लेकिन यहाँ पे जो ये मिरर बनेगा James Webb Space Telescope का, वो टोटल एक जो सेगमेंट होगा वो होगा तकरीबन 20 किलो का, और उस पर 20 किलो की इलेक्ट्रॉनिक्स या उसके एक्चुएटर्स लगेंगे, यानी 40 किलो का एक सेगमेंट, और वैसे 18 सेगमेंट होंगे। यानी साइज काफी बड़ी लेकिन मास बहुत ही कम कर दिया गया। क्यों? क्योंकि अगर मास बहुत ज्यादा बढ़ा देते हैं तो मुझे उतना ही पावरफुल लॉन्च व्हीकल चाहिए, यानी उतनी ही कॉस्ट बढ़ जाती है। बात इतनी है दोस्तों, ये जो मिरर हैं इनके ऊपर नैनोमीटर की थिकनेस की गोल्ड की पॉलिश है, नैनोमीटर थिकनेस की। ये जो मिरर हैं इनकी सबसे खास बात यह है कि ये 18 अलग-अलग सेगमेंट्स में बनाए जा रहे हैं, फिर ये स्पेस में जाके वहां पे एक दूसरे से अलाइन होंगे, और जब वो अलाइन होंगे तो one by ten thousand rather even better than that उनकी अलाइनमेंट होगी। यानी दो सेगमेंट आके जब अलाइन होंगे स्पेस के अंदर, जब James Webb Space Telescope operational होगा तो वहां पे जो अलाइनमेंट होगी वो एकदम परफेक्ट होनी चाहिए। लेकिन एक जो सबसे बड़ा डिफरेंस है हबल और James Webb Space Telescope में, वो ये है कि James Webb Space Telescope खुद के साथ अपनी एक शील्ड लेके जा रहा है। ये कैप्टन अमेरिका की शील्ड नहीं है दोस्तों, ये जो शील्ड है ये एक हीट शील्ड है, क्योंकि मुझे टेम्परेचर जो मेंटेन करना है वो करना है तकरीबन 50 केल्विन, यानी माइनस दो सौ बीस डिग्री सेंटीग्रेड। तो सूरज की जो रोशनी का इनपुट आ रहा है मुझे उसको ब्लॉक करना है। उसके लिए पांच बड़ी-बड़ी इंसुलेशन की लेयर्स हैं। वो जो इंसुलेशन की लेयर्स हैं वो उस हीट को नहीं आने देंगी। पतंग की शेप की लेयर्स हैं और उनके दूसरी साइड, यानी अगर ये इंसुलेशन की लेयर है तो इधर तो है मेरा James Webb Telescope और इधर से आ रही है सूरज की रोशनी। इन सब चीजों को ध्यान रखते हुए ही जो पॉइंट डिसाइड किया गया वो था L2, जो लैग्रांजे पॉइंट है, जहां पे sun and earth are on one side and the space telescope is on the other side. अब यहां पे सिर्फ प्रॉब्लम ये नहीं है दोस्तों कि सिर्फ सूरज की गर्मी परेशान करती है, रेदर अर्थ भी बहुत सारी सनलाइट को रिफ्लेक्ट करती है और उस रिफ्लेक्टेड हीट के कारण भी कुछ लिमिटेशंस हैं जो चंद्रा या फिर हबल पे है, लेकिन James Webb Telescope को उन सब लिमिटेशन से दूर करना था, इसलिए उसको रखा जा रहा है अर्थ से भी कुछ मिलियन किलोमीटर्स अवे। यस, यानी सूरज से नहीं, अर्थ से भी million kilometres away. Already earth सूरज से कुछ मिलियन किलोमीटर्स अवे है और वो उससे भी आगे रखा जा रहा है।
इस मिशन को प्लान करने में दोस्तों तकरीबन 15 से 16 साल लग गए हैं, लेकिन इस मिशन की टोटल एक्सपेक्टेड जो लाइफ साइकिल है वो 5 से 10 साल है। अगर सब कुछ सही चलता है तो फ्यूल अगर पूरा बचा लिया गया तो 10 साल तक ये मिशन कामयाब रह जाएगा। लेकिन अगर कुछ भी गड़बड़ होती है और एक्स्ट्रा फ्यूल यूज हो जाता है उस पर्टिकुलर स्पेसक्राफ्ट को टेलीस्कोप ऑब्जर्वेटरी को अलाइन करने में, तो मिशन की लाइफ सीधी सीधी 5 साल पे आकर रुक जाएगी। और भी बातें करेंगे दोस्तों James Webb Space Telescope के बारे में, लेकिन आज जो मेन मुद्दे की बात करनी थी वो यही थी कि किस तरीके से James Webb Space Telescope देखेगा उन बनते हुए स्टार्स एंड galaxies को जो आज तक इंसानी आंखों से बचे हुए थे। अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो दोस्तों, बेल आइकन जरूर दबा देना। मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।